बिहार बिहार एक ऐसा राज्य है जो अपने अलग अलग कारनामों के लिए जाना जाता रहा है। भला वहां पर रेलवे की पटरियां चोरी होना हो या तालाब में से पानी चोरी हो जाना हो। अब बिहार से जुड़ा हुआ एक ऐसा ही नया किस्सा सामने आया है और इस बार यह किस्सा CRICKET से जुड़ा हुआ है, क्योंकि RANJI TROPHY के एक मुकाबले के लिए बिहार ने एक नहीं बल्कि अपनी दो दो टीमें भेज दी और ये काम उन्होंने किया मुकाबला शुरू होने से बिल्कुल एक घंटा पहले। ये बात है RANJI TROPHY के इस सीजन के पहले मुकाबले की, जहां बिहार का मुकाबला होने वाला था मुंबई की टीम से। मुंबई की वो टीम जिसमें स्टार खिलाड़ी सरफराज खान, अजिंक्य रहाणे, शम्स मुलानी जैसे बड़े-बड़े सितारे खेल रहे हैं। एक तरफ से मुंबई की टीम फील्ड लेने के लिए तैयार थी तो दूसरी तरफ से बिहार CRICKET बोर्ड ने अपने आपसी विवादों के चलते एक नहीं बल्कि दो-दो प्लेइंग इलेवन भेज दी। अब यहां पर ये सारा कलेश क्या है, किस कारण से ये झड़प हुई या फिर लड़ाई हुई है या कंफ्यूजन हुई है, वो आपको समझा देते हैं। यहां पर कुल मिला के बिहार की तरफ से दो टीमें भेजी गईं। एक टीम भेजी जाती है बिहार CRICKET एसोसिएशन के प्रेसिडेंट राकेश की तरफ से, तो दूसरी तरफ से एक प्लेइंग इलेवन और स्क्वाड भेजी जाती है बिहार CRICKET बोर्ड के सस्पेंडेड सेक्रेटरी अमित की तरफ से। यहां पर जो बिहार CRICKET एसोसिएशन के सेक्रेटरी अमित हैं वो हाल ही में सस्पेंडेड चल रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ से बयान सामने आता है कि उनको इलेक्शन के द्वारा सेक्रेटरी चुना गया है, तो वो यहां पर अपनी टीम भेज सकते हैं और किसी भी प्रेसिडेंट को अपनी टीम भेजने का कोई हक नहीं होता है। हालांकि इस पूरे मामले को लेकर बीच मैदान में काफी कहासुनी हुई, माहौल काफी गर्मो गर्मी का हो गया, जिसके चलते प्रेसिडेंट के एक आदमी का सिर तक फोड़ दिया गया। इसके बाद वहां पर एफआईआर भी दर्ज करवाई गई है और अंततः जो बिहार CRICKET एसोसिएशन के प्रेसिडेंट राकेश हैं उनके द्वारा चूज की हुई टीम ही हमें खेलते हुए नजर आ रही है। इस टीम के ऊपर जो प्रेसिडेंट है उन्होंने कहा कि ये टीम पूरी तरह से मेरिट पर चुनी गई है। इस टीम के अंदर IPL के सिलेक्टेड खिलाड़ी शाकिब हुसैन भी खेल रहे हैं, यहां तक कि 12 साल के नन्हे खिलाड़ी वैभव भी बिहार की इस टीम में खेलते हुए नजर आ रहे हैं। तो आपका क्या कुछ है कहना इस सारे वाक्य के बारे में जो हुआ है बिहार CRICKET एसोसिएशन के कारण, जहां पर एक मुकाबला खिलवाने के लिए बिहार ने एक नहीं बल्कि दो दो स्क्वाड्स भेजी हैं। दीजिएगा अपनी राय हमें कमेंट सेक्शंस में, साथ ही में Subscribe कर दीजिएगा Sportsyaari को। फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अभी के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।